जेहीं दोस्तों CRPF Constable Treatment भरती 2023, admit card को लेकर आप में से काफी सारे student का सवाल आ रहे हैं कि admit card अभी तक release क्यों नहीं किये गए, आप सभी को पता है कि इसका admit card का date जो है second page का 27 को दिया गया था, लेकिन 27 को भी आपका admit card नहीं आया, इसके अलावा 28 को भी आपका admit card release नहीं किये तो यहाँ पर बात करते हैं कि आखिर admit card कब आएगा, तो देखिए दोस्तों आज आपका admit card इसका जारी होने वाला है, बाकी जितने भी trade है आप सभी को बता दे, यहाँ पर जीस भी candidate का admit card अभी release नहीं हुआ है, उन सभी candidate का admit card आज आपका release हो जाएगा, यानि कि बाकी जि इतने भी trade है जिनका अभी तक admit card रिलीज नहीं हुए है, उन सभी का admit card आज आपका आने वाला है, और इसको लेकल और लेड़ी आप सभी को पता होगा, CRPF के तरफ से जो notice आया था था 26-2023 को, इसमें आप सभी देखेंगे 29-26-2023 को, यानि कि आज के date में जो है, यहाँ प 27 को admit card नहीं आया, तो आज जो है जितने भी candidate का है भरती जिनोंने form apply किये हैं, सभी का admit card आपको देखने को मिल जाएंगे, और यहाँ पर time तो 10 बजे दिया गया है, लेकिन देखिए दोस्तों, 10 बजे तक यह आने की संभावना कम ही रहेगा, साम तक जो है आप सभी को wait करन होगा, साम तक जो है आज आपको admit card देखने को मिल जाएगा, तो आज जो है definitely आपका admit card आ ही जाएगा, क्योंकि एक जुलाई से आपका एक जाम सुरू है, और आप सभी को पता है कि आप समय बिल्कुल भी नहीं है, तो definitely है कि आज आपका admit card जो है साम तक सभी candidate के सभी trade का ज नहीं पता है, उन्हें यहाँ पे एक बार और बता देते हैं, इसके लिए आप सभी अपने mobile phone में Google या Chrome browser को open कीजिएगा, देन आपको type करना है online सरकारी job, online सरकारी job जैसे यह आप type करेंगे, आपके सामने online सरकारी job.com एक site open होकर आएगा, इसे simply आपको open कर लेना है, इसे open क करने के बाद आपको नीचे के तरह पे स्कॉल करना है, और नीचे के तरह पे स्कॉल करने के बाद यहाँ पे admit card का जो section है, CRP of tradesman admit card download 2023, simply इस पर click कर दीजिएगा, इस पर click करने के बाद आपको नीचे के तरह पाना है, और नीचे के तरह पे स्कॉल करने के बाद यहाँ पे कर देना है इस पर जैसे ही आप किली करेंगे आपके सामने जो है यहाँ पर देखेंगे एडमीट का डाउनलोड का जो पेज है वो उपन हो करा जाएगा आप सिंपली यहाँ पर आप से भी अपना user ID फील कीजिए तो user ID यहाँ पर फील कर देते हैं इसके बाद आपको password fill कर देना है तो यहाँ पर password हम fill करते हैं और इसे fill करने के बाद दोस्तों यहाँ पर जो है आपको login कर लेना है तो यहाँ पर password सही से fill कर देते हैं देन login पर click किजिएगा इस पर click करने के बाद आपके सामने कुछ इस पर करके इंटर्फेस आएगा तो देखिए दोस्तो अभी आपका admit card release नहीं हुआ है इसलिए यहाँ पे e admit card का options हो नहीं कर रहा है जब admit card आ जाएगा तो यहाँ पे e admit card का options हो करेगा और इस पर के लिग करके आप सब भी अपन admit card डाउनलोड कर पाएंगे तो आज आप सभी wait कीजिए आज definitely आपका admit card आ जाएगा जीस भी candidate का admit card अभी तक नहीं आया है तो I hope आप सभी समझ गे होंगे कोई भी सवाल हो comment section में बताईएगा इसके admit card चेक करने का link डिस्क्रिप्शन में है आप सभी वहाँ से भी जाकर चेक कर सकते हैं